हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों इलेवेंथ क्लास chemistry में दोस्तों चैप्टर सेवन जो आपका चल रहा है, उसमें दोस्तों आज अपना साम्यावस्था में द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम समझने वाले हैं, ठीक है? तो दोस्तों आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि दोस्तों द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम यदि आप समझेंगे तभी केपी और केसी में संबंध आपसे बनेगा। आप वीडियो कभी भी देख रहे हैं कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, कोई भी वीडियो देखेंगे मैं उसमें बेसिक सी चीजें से लेकर अंत तक पूरा कवर कराता हूं। आपको सारी चीज यदि जानकारी लेनी है, सब कुछ पढ़ाई करनी है तो प्लेलिस्ट में जाएं और सारे वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। चाहे इलेवंथ क्लास का फिजिक्स chemistry, चाहे ट्वेल्थ क्लास में हो दोस्तों, आपको सब कुछ वहां से मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले दोस्तों अपना टॉपिक है कि द्रव्यानुपाती क्रिया नियम का प्रतिपादन किसने किया। किसी न किसी तो किसी न किसी ने दोस्तों इसको बताया होगा। तो वो कौन थे दोस्तों? तो वो थे गुल्डबर्ग एवं वागे, ठीक है। सन अठारह में गुलबर्ग या गुल्डबर्ग, ठीक है, एवं वागे ने अभिक्रिया की दर तथा अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान अर्थात सांद्रण के बीच संबंध स्थापित किया, जिसे द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम कहते हैं। अब थोड़ा समझिए दोस्तों, अपनी भाषा में समझिए। देखिए, कोई पदार्थ है या विलयन है, उसमें सांद्रण क्या कहलाएगा? उसमें जो अभिकारक भाग ले रहे हैं उसकी मात्रा कितनी है वो सांद्रण कहलाती है। समझ रहे हैं बात को? सीधा रिलेशन है दोस्तों, सांद्रण जितना अधिक होगा अभिक्रिया की दर उतनी अधिक होगी। सीधा सा रिलेशन है, कुछ भी मत समझो, ज्यादा मत समझो, केवल इतना समझो दोस्तों कि जितना ज्यादा अभिकारक उसमें होगा, विलेय पदार्थ जितना अधिक होगा, विलयन में जो भी अभिकारक है जितना द्रव्यमान उसका होगा उतना ही दोस्तों उसकी अभिक्रिया होगी। और इसी को संबंध स्थापित करने के लिए गुल्डबर्ग एवं वागे ने एक नियम दिया दोस्तों, जिसे द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम कहते हैं। अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की दर मतलब अभिक्रिया कितना तीव्र गति से हो रहा है, और अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान का सांद्रण अर्थात दोस्तों उस पर कितना ज्यादा मात्रा है, उसकी सांद्रता कितनी है, इन दोनों के बीच उन्होंने संबंध बताया, जिसे दोस्तों हम कहते हैं द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम। क्लियर दोस्तों, इतना तो समझ में आ गया होगा। अब इनके अनुसार दोस्तों इनका कथन क्या था, कथन है मेन जो अपने को समझना है। कथन क्या है दोस्तों, देखिए, निश्चित ताप पर किसी पदार्थ की क्रिया करने की दर, क्रिया करने की दर उसके सक्रिय द्रव्यमान के समानुपाती होती है। उसके सक्रिय द्रव्यमान के क्या होती है, समानुपाती। मैंने बताया ना कि जितनी ज्यादा द्रव्यमान होगी दोस्तों, जितनी ज्यादा द्रव्यमान होगी उतनी ही ज्यादा अभिक्रिया की दर होगी, ठीक है। आगे क्या है, तथा रासायनिक अभिक्रिया की दर अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती होती है। मतलब दोस्तों यदि रासायनिक अभिक्रिया में दो या दो से अधिक अभिकारक हो गए, तब दोस्तों उनका जो अभिकारक है उनके सक्रिय द्रव्यमान का गुणनफल करेंगे, वो भी दोस्तों रासायनिक अभिक्रिया के दर समानुपाती होगा। यदि सिंगल अभिकारक है दोस्तों तो वो सिंगल सीधा समानुपाती है, यदि एक से अधिक अभिकारक है दोस्तों तो वो गुणनफल के समानुपाती होंगे। बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं, सब कुछ समझाने वाला हूं। वीडियो को थोड़ा सा अंत तक देखते रहिए और लाइक जरूर करिए दोस्तों। मैं कोई भी वीडियो में कसर नहीं छोड़ता हूं दोस्तों कि आपको समझ में नहीं आए, एक भी शब्द आया ना उसको पूरा डिफाइन करने की कोशिश करता हूं। और दोस्तों सोचता हूं कि आप लोगों को कंफ्यूज ना रहे, क्योंकि जो भी है डाउट क्लियर हो जाए, नहीं तो आपको हमेशा हमेशा के लिए कंफ्यूजन बना रहेगा। कोशिश करता हूं कहीं ना कहीं यदि थोड़ी सी त्रुटि भी पाई जाए दोस्तों तो उसके माफ करिएगा, क्योंकि कभी बोलते समय थोड़ा सा शब्द दूसरा बोल जाऊं, इसके लिए भी थोड़ा सा माफ करिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, इसके बाद हम चर्चा ये करने वाले हैं कि जो सक्रिय द्रव्यमान है वास्तव में है क्या चीज दोस्तों। ये सक्रिय द्रव्यमान क्या है तो उसको अपन समझाने वाले। देखिए सक्रिय द्रव्यमान को कैसे निकालेंगे दोस्तों, तो सक्रिय द्रव्यमान को समझिए। जो सक्रिय द्रव्यमान है मतलब जो अभिक्रिया को संपन्न करा रहा वो है दोस्तों ग्राम मोलों की संख्या, कितना पदार्थ हमने मिलाया, ग्राम मोलों की संख्या, ग्राम मोलों की संख्या है। और किसमें दोस्तों, प्रति लीटर आयतन में। क्या दोस्तों, प्रति लीटर आयतन में, ठीक है, मतलब प्रति लीटर विलयन में कितना ग्राम मोल उपस्थित है। इसको मैं कह सकता हूं दोस्तों पदार्थ के मोलों की संख्या, पदार्थ के मोलों की संख्या बटे दोस्तों मैं इसको कह सकता हूं क्या, विलयन का आयतन कह सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं। पदार्थ के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन। दोस्तों मोलों की संख्या कैसे निकाली जाती है दोस्तों, तो आपको पता होगा कि weight upon W, sorry weight upon mass, ये एम है दोस्तों, इसको काट देते हैं, डब्ल्यू अपान एम। और दोस्तों आयतन तो पहले से है तो ये एक बटे भी, कुल मिला के दोस्तों डब्ल्यू बटे एम बी, यही दोस्तों क्या है, तो यही आपके सक्रिय द्रव्यमान का फार्मूला हो गया। जहां दोस्तों डब्ल्यू क्या है, पदार्थ की मात्रा है, एम क्या है, पदार्थ का अणुभार है, कैपिटल एम है दोस्तों यहाँ पर, ठीक है, कैपिटल एम है, याद रखिएगा। और दोस्तों भी लीटर में आयतन है, ठीक है ना, भी लीटर में आयतन है। ये चीज होंगे दोस्तों सक्रिय द्रव्यमान का यदि फार्मूला निकालना हुआ तो इसका आप प्रयोग करेंगे। क्लियर दोस्तों, इतना सक्रिय द्रव्यमान कैसे निकालेंगे तो ये चीज आपको क्लियर होना चाहिए। अब देखते हैं दोस्तों आगे, जैसे आपके पास एक अभिक्रिया है, समझिएगा, एक अभिक्रिया है दोस्तों, एक अभिक्रिया है आपके पास, क्लियर है? वो कौन सा अभिक्रिया है दोस्तों, देखिए ए और प्लस बी है ना, ये दोनों है दोस्तों क्या, अभिकारक और बना क्या रहे हैं, उत्पाद। ठीक है, हो सकता है इसका मात्रा स्मॉल ए हो, हो सकता है इसका मात्रा स्मॉल बी हो, कुछ ना कुछ तो मात्रा होगा दोस्तों, डेफिनेट रूप से मात्रा तो होगी होगी। अब दोस्तों द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम से, नियम से, इस नियम के अनुसार, किस नियम के अनुसार, द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम के अनुसार होता क्या दोस्तों, अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की दर दोस्तों समानुपाती होती है, समानुपाती होती है जो भी अभिकारक हैं उनके गुणनफल के, और सांद्रता दोस्तों, सांद्रता मतलब ये मात्रा, उसको अपन घात के रूप में लिखते हैं। ठीक है, कहां लिखते हैं दोस्तों, घात के रूप में। जैसे ए का मात्रा स्मॉल ए है तो इसको हमने घात के रूप में लिखा, बी की मात्रा स्मॉल बी है दोस्तों, इसको अपन ने घात के रूप में लिखा। ठीक है ना, याद रखिएगा दोस्तों, यदि अभिक्रिया में अभिकारक एक से अधिक है, है ना, एक से अधिक है, तो दोस्तों उसको समीकरण व्यक्त करते समय उनकी अनुपातिक संख्याओं को घातांक के रूप में लिखते हैं, मोलर सांद्रण के घातांक के रूप में लिखते हैं। इतना याद रखिएगा कि दोस्तों यदि एक से अधिक अभिकारक हैं और उनकी मात्रा भी दी गई है, उनकी सांद्रण दी गई है, तो दोस्तों उसको डेफिनेट रूप से किसमें लिखते हैं, घात के रूप में लिखते हैं। याद रखिएगा दोस्तों हमेशा। ठीक है, ये दोस्तों अभिक्रिया की दर है ना, ये आ गया ए के पावर स्मॉल ए और बी के पावर स्मॉल बी। तो ये दोस्तों सिंपल सा हो गया, कोई भी अभिकारक उत्पाद में बदल रहा है। अब दोस्तों साम्यावस्था पर मैं आपको समझा देना चाहता हूं, क्योंकि उस फार्मूले का प्रयोग अपन की लाइफ में बहुत कुछ आने वाला है दोस्तों। तो साम्यावस्था में चर्चा कर रहे हैं अपन, किसमें दोस्तों, साम्यावस्था में। देखिए साम्यावस्था में होता क्या दोस्तों, उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है। उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, मैंने चर्चा कर चुका है पिछले वीडियो में, उत्क्रमणीय अभिक्रिया क्या है ये सब कुछ, और केवल उत्क्रमणीय अभिक्रिया में ही साम्यावस्था स्थापित होती है, सब कुछ परिभाषा मैंने समझाया है, आप लोग देखे होंगे, ना देखे हो तो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं दोस्तों। तो मान के चलता हूं दोस्तों, ए और बी कोई दो अभिकारक है, उत्क्रमणीय है मतलब ये उत्पाद बनाएगा और उत्पाद पुनः अभिकारक बना सकता है, और ये उत्पाद एक्स प्लस वाई बन गए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए द्रव्यानुपाती क्रिया के नियम से दोस्तों, नियम से क्या कहता है, नियम से अभिक्रिया की दर, अभिक्रिया की दर मतलब रेट। देखिए दोस्तों फॉरवर्ड मतलब पहले, ठीक है, आर एफ कर दिया, अभिक्रिया की दर rate of forward of rate. ठीक है, तो दोस्तों देखिए समानुपाती होता है अभिकारक जितने भी दोस्तों उनके गुणनफल के। क्लियर है ना? इतना क्लियर दोस्तों, अभिकारक के गुणनफल के समानुपाती होता है, ठीक है। अब दोस्तों ये किसके लिए था? आरएफ के लिए, मतलब अग, अग्र अभिक्रिया के लिए दोस्तों, ये अग्र अभिक्रिया के लिए था, ठीक है, अग्र के लिए था। अब मैं कहूँगा दोस्तों पश्च के लिए, पश्च अभिक्रिया की दर। देखिए पश्च का मतलब होता है दोस्तों बैकवर्ड, बैकवर्ड तो आर बी कर दूँ समानुपाती दोस्तों एक्स इंटू वाई, ये हो गया दोस्तों, ठीक है ना। अब आपको पता है दोस्तों यदि मैं इसको हटाऊं तो एक नियतांक लगेगा, जैसे यहाँ पर के नियतांक लग गया फॉरवर्ड के लिए तो एफ कर दिया, ए इंटू बी हो गया, ठीक है। इसमें दोस्तों तो के बी हो जाएगा, ए इंटू बी हो गया, इतना हो गया। क्लियर है दोस्तों, ये आपका आ गया अग्र के लिए और ये आ गया पश्च के लिए। साम्यावस्था में होता क्या दोस्तों, साम्यावस्था में दोनों बराबर होते हैं। साम्यावस्था में क्या होते हैं, अभिक्रिया की दर, सब कुछ सिस्टम से लिख रहा हूं दोस्तों ताकि यदि आपको लिखना हो तो लिख सकते हैं। साम्यावस्था में होता क्या दोस्तों, अग्र अभिक्रिया और पश्च अभिक्रिया दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। मतलब अग्र अभिक्रिया की दर दोस्तों पश्च अभिक्रिया की, पश्च अभिक्रिया की दर के बराबर होती है। इतना तो क्लियर दोस्तों कि साम्यावस्था में अग्र अभिक्रिया की दर पश्च अभिक्रिया की दर के बराबर होती है, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं अपन। अग्र अभिक्रिया कितना था दोस्तों, यहां पर देखिए के एफ है ना, ए वी और के बी, सॉरी दोस्तों यहां पे थोड़ा सा मैंने गलती कर दिया, एक्स और वाई होगा ना यार, यहाँ पे एक्स और वाई है तो, तो चलिए कर दीजिए। अग्र अभिक्रिया आपके पास है के एफ ए और वी है दोस्तों, और दोस्तों ये के बी एक्स और वाई है। यहां पर दोस्तों यदि मैं के एफ अपान के बी कर दूं तो ये होगा क्या, एक्स और वाई ऊपर होगा और नीचे दोस्तों ए और बी होगा। क्लियर? मतलब दोस्तों उत्पाद जो होता है ऊपर लिखा जाता है और दोस्तों जो अभिकारक होता है नीचे लिखा जाता है। कितना सिंपल है दोस्तों। अब इसको मैं एक और लाइन और समझाना चाहूंगा कि यदि दोस्तों ए की मात्रा स्मॉल ए था और बी की मात्रा स्मॉल बी थी, ये दोस्तों आपके पास क्या है, उत्क्रमणीय रिएक्शन है, तो एक्स की मात्रा स्मॉल एक्स मानते हैं और वाई की मात्रा स्मॉल वाई, तब दोस्तों ये आपके पास जो के एफ है ना, ये इसको मैं मान के चलता के के बराबर होगा, तो दोस्तों के बराबर होता क्या होता है, एक्स सांद्रता एक्स है दोस्तों और वाई सांद्रता स्मॉल वाई, और दोस्तों इसकी मात्रा ए, ए का घात कितना ये हो जाएगा और कैपिटल बी की पावर स्मॉल बी हो जाएगा। ये दोस्तों आपका फार्मूला हो गया है ना, और यही दोस्तों आगे चलकर आपको काम में आना आने वाला है केसी और केपी में संबंध में, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने कोशिश किया है आप लोगों को विधिवत समझ में आ जाए कि द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम है, क्या क्या कहता है, चीजें क्या क्या दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ठीक है दोस्तों, ये कैसा लगा वीडियो, यदि अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।